दोस्तों नमस्कार और आप देखें न्यूस बकेट में आपका स्वागत हैं बनारस के चड़कों पे हैं और यहां पे चर्चा सर्याम होता है और राजनीत को लेकर लेकिन मुद्धा इस बार अलग है हिंदू राष्ट को लेकर जिस तरीके से लगातार सभी लोग यह चाहते हैं कि लिए हिट राष्ट हो और तमाम लोग हैं थ्यूर से जान लेकते कि कसी से खावा अउठ रही है क्या कासी कि लोग हिंदू राष्ट बनाना चाहते अगर आप भारत का इतिहास उठा के बारे में आपको बताएगा भारत में नजानी कितनी मुगलों अंग्रेजों का अक्रमल हुआ अब भारत सेलंगा बना को हमारे अख्छाइता को हमारे धर्म सहि सुथा को हमारी कमज़ोरी समझ ले जाती है है हम कि मुसलिम का विरोत नहीं करते हैं फक आप एला हि आ करते हैं और हिंदुराश्र्त के लिए अपना भर बहुत प्रयास में जूटे रहेंगे हिंदू राष्ट को लेकर क्या कि हैं कि ourselves हो फार बड़ों किया इसलामिक हमें बचा तो हिंदू राश्टीख लेरे की खूरत पूरे जिसमें एक वी हिंदु कंट्री हुआ जया जाएगा थो फायदा यह पारत से जितने टुकड़े अलग होते वह मुसलीम राष्ट बनता है भारत को एक गरतंत्र मेना दिया जाता है यह कहां कि जो यह परिकल्पना तो हमारे समस्य से परे है ऐसे बुद्धी जी भी पता नहीं कहां से हमारे देश में पैता हो गए जो हिंदू राष्ट को गरतंत्र में परिवर्तीत कर दिया हैं इन्होंने मुझे उनकी बुद्धी विवेक पर कुछ टिपड़ी तो नहीं करनी है मगर यह कहीं न कहीं हमारे बहु संक्यत हिंदू के साथ अन्याय हुगा और रही बात हिंदू राष्ट की परिकलपना तो हमारा गीता उठागे पढ़ लिजिए हमारा रामायल हमारे ग्रंत हमारे वेज जो करोड़ों वर्स पुराने हैं हमारी सब्वेता हमारी संस्कृती सब जगां आपको सनातन सनातन और सिर्फ सनातन धरम मिलेगा यह तरशा वर्तमान में आज भारत तक में सिमट के लोग रख दी हैं वह भी भारत में भी सैकुलर रिजम के नाम पर भारत जैसे देश को हमारे एक कंट्री बना कर रखना चाहते हुएं सब्सक्राइल हिंदू तो वैसे भी सदा सेद्वरा हिंदू थो अमेशा से किसी को पर अध्या पूजा करता है शुरी की भी पूजा करता है लोगों का सम्मान किया जो बाहर से आते हैं उनको आश्रय देता है तो यह धर्म के रास्ते पर हमेसा हैं तो हम कहते हैं कि जब हम धर्म से हमें किसी का विरोध नहीं करना है इसलिए हम चाहते हैं कि जो बचा हुआ है वो बचा र कि इस बताइब कि हिंदू राष्टों अगर यह देश बन जाएगा तो क्या हिंदू पटाए यह बहुत को था के बहुत करेंगे की नहीं नागली भारत में जुटा यह जा यह बारत में हैं घुटाइं रहे में हिंडू हिं कि नहीं हिन की नहीं हिंडू राश्ट की माम करेंगे की सेख के ये लुगा समझे ये ये हूं वह्त ये फटना है तो हिंडू राश्ट के बारे में की अट वेजै की तो महिलाओं को क्या फैदा होगा बहुत कुछ फैदा होगा मैलाइस राच्छे त्रहेंगे और जो इतना वह रहाएं वह नहीं होगा लब जिहाद यह से लोग हिंदु राष्ट की बात कर रहे हैं आप तमर्थन में हाई या नहीं समार्थन में बुलती नहीं सामने लेकिन तरीके से महिला भी समर्थन में और विए थोड़े से लोग अनुद और बहूत तहरे यह लोग कर रहे कि बहुत ऐसे हिंदू हैं जिनको हिंदू माना नहीं जाता है तो फिर कैसे आप एक हिंदु राश्ट की कलपना करते हैं आपका मरतात्पर짝 स hierarch जिसकी परिकलपना ही साढ़ साल पूर पहले रखी गई है आजादी के बाद उनीसों साथ में मेरी बाती है मंनीसों साथ में चॉलनल साठ मुलोगा बाए में तूर अनली उस अवा चाहि её कोई परिकलपना नहीं ती जिसका अक्तिक व भाया एसी एस्टी अंग्रेजों ने बनाया हमारे किसी पुरान में बता दीजिए हमारे गीता भगवद गीता ध्याय चार ठीक न इस लोग ते रमा चातुर वणयम वयास रिष्टम गुण विवागा तस्ट कर व्यापी मा विद्या द्याय करता रम्यम हमारे यहां बाटवारा कि ब्रामन चत्री वैस सुद्र परन्तु कर्म निष्ठा और योगता के अधार पन्ना की जाती के अधार पर यह सब राजिती है ना कोई एस्टी है सब हमारे भाई हैं चाहिए वो दली तो हमारे भाई हैं यह हम लोगों को साजीशन अलग करने के लिए हिंदुत्यों को कम कर हैं तो फिर विवाजन करने के लिए विदेशी तो हमारे नरे honeymoon कहते हैं मारे पुराना काहते हैं हमारे पुराणा को दल दलται मंगा कोई सब्दही नहीं है कभी व पुराने में कोई सुद्र वैस्ट सब है लेकिन बुल योगिता और सामर्थ का नुसार ना कि जाती पिसेज का नुसार बुल योगिता के अधार पर अलग किया गया है तो यह सब लडाने वाली बात है छोटी जातियों को बड़ी जातियों को अन्य से भाई को भाई से लडा कर एक दिन फिर राष्ट का बिवा का राज होगा और सबका साथ सबका अभिकास होगा तो आप देखे कि एक आसी के लोग हैं और हिंदू राष्ट के लिए क्या कुछ कह हैं देखेना दिल्च्वास्त होगा कि आने वाले वक्त में सतरकार इससे क्या मंधन करती है तो ग्राउंड जीरिस रिपोर्ट कर रहे है तो हमार साथ बनने रहे न्यूजबकेट के साथ हमें दिजिए इजाजात नमस्कार